तो students यह है class 7 laws of exponents है, ठीक है, second chapter नहीं आ चुके है, यहाँ पे fraction वालो पावर हमोग दखेंगे, fraction का power है, एक fraction है a by b और यह भी fraction नहीं है, दोनों same है, इसका power m है और इसका power m है, ठीक है, अब क्या करेंगे, दोनों का power add हो जाएगा, clear, अगर एनी चीज़ डिवाइडिन होता, तो क्या करते हैं अब लोग, minus करते हैं, clear, या फिर ऐसे दिया हुआ होता, अब देख सकते हैं, a by b का power m है, multiply ही होता, बट उल्टा होता, तब भी same से लिखते हैं, a by b का power m minus m, clear, है नहीं ये a by b और ये b वाल a, clear, और स्ट्रेंट्स, यहां पर मुझे देख से लिख पावर अलग है, बट बेस सेम है, और अब जो formula आएगा third, a by b है, इसका power m है, और total का power क्या है, m, तो हम लोग power से power का multiply कर सकते हैं, a by b का power m into n, clear, ऐसे condition में into होता है, लिखर ये ब्रैकेट नहीं होता, तो multiply नहीं होता, वो आपको पता चलेगा, अगले classes में, यहां पर ब्रैकेट नहीं रहने का मतलब है कि ये m का power है, इन अभी power निवल की multiply है, fourth formula, अब a by b का power p है, और c by d का भी power क्या है, p है, दोनों का power p है, यानि बेस अलग है, बट power sin है, तो power कॉमार ने ले ले से, a by b, c by d to the power p, clear, 5, अगर किसी का power negative है, minus n, तो आप इसको अगर उपर नीचे करेगा न, तो power positive हो जागा, by a का power n, clear, पावर negative है, और इसको positive बनाना चाहते है, तो ऊपर नीचे करना पड़ेगा, समझ रहेगी नहीं, एक और बात अश्विंस, और दुनिया में किसी का भी power zero हो, उसका answer one होता है, उसका answer क्या होता है, one होता है, ठीक है, देखिए कैसे, आपको बताते हैं, देखिए कैसे, एक example देते हैं, इस ayb ही है, पावर क्या है, जीरो है, पावर क्या है बच्छों, जीरो, जीरो गहांनों क्या लिचाटते हैं, 10-10, और जैसा कि यह figure आपको दिख्रावगी, फर्मना है, n-n का, n positive दिख्रावा है, कब, जब यह उल्टा हो जाएगा, तो, उसी दर, a by b का पावर 10 दिख्राव है, यह minus 10 plus कब देख्रावा है, जब by a हो जाएगा, क्लियर, समझगा है रहा है आपको, तो, यहाँ पर, यहाँ पर निकले थे हैं, ठीक है, देखिएगा, a का पावर 10 हो गया, b का पावर 10 हो गया, यहाँ पर क्या है, b का पावर 10, a का पावर 10, इसे एक हैंसे, इसे एक हैंसे, ultimate का मिला हुआ, तो आप 10 क्या कुछ भी लिख सकते हैं, 7-7, 8-8, 1-1, 2-2, कुछ भी लिखें, तो समझगा है रहा है, यह minus 10 plus कब बना, जब a by b क्या बन गया, by a, कि भी इस फर्मुला दें साब से, m-n है, m positive, और n भी positive लिएक कव, जब इस फर्मुला को लेखें, students, तो अब आगे हम लोगे सामने next question, फर्मुला खतर और question starts, okay, तो पहला question है, 5 का power minus 3, अश्वेट्स आपको बता दे, यह plus कब होगा, जब 1 by 5 बनेगा तब, 5 का power, जो minus 3 है, 3 plus कब बनेगा, जब आप इसको उल्टा लेखें, 5 को लेखें, 1 by 5, 1 का power कुछ में ओबन होन ही नहीं नहींगा, 5 का power 3 है यह 125, okay, अब यहां देखिए, यह उल्टा ही करना होता, 3 का power 4, 3 का power 4 किदना, 81, simple, यहां भी वह है, power negative है, तो पोजिटिव करने है, आप, उपर नीचे करके, 2 का power 3 है, 5 का power 3, 125, अब यहां देखिए, बेश से मैं, power अलगए-लगए, तो पावर जोड़ देखिए, 2 बाइ 3 का power, 3 प्लस 2, क्या जाएगा 5 ना, 2 का power 5, 32, 3 का power 5 किदना बनेगा, 3 का power 5, 243 बनेगा, टेक है, तो 32 बाई, 343, यहां अब देखिए, दोनों negative है, फर्स आप पावर एड़ दो, पावर माइनस 5, यह प्लस का होगा, जब 2 बाई 3 बनेगा, आप तो लगता है कि सेम कोशन होगे है दो, एंसर सेम होना चाहिए, 32 बाई 243, प्लस, तो ऐसा इन कोशन बहुत सारा है, अब देखेंगे, नेक्स कोशन, तो आग यहां, नेक्स कोशन, इस कोशन में आप देख सकते हैं, आप एक, दो, तीन, तीन चीजह है, और उसमें तो एक टीपिस है, क्या करेंगे हम लोग इसमें, जिसलिए 325 का पावर 0 है, तो फ़र्मला बताते हैं, बताते हैं, दुनिया में किसी का पावर 0 हो, वो 1 बनता है, यह 1 बनके हट जाएगा, इसका काम खत्र, क्लिए? पावर अलग-अलग सबको दे जिसे, 5 का पावर माइस 2, 9 का पावर माइस 2, यह एक काम करेंगे, इसको पहले हम पॉस्चिप बना लेंगे, जाब अच्छा रहेगा, निगेटिव, निगेटिव खिलने से अच्छाएग, पॉस्चिप कर लें, आब टू हो गया, 5 बाई 3, का पावर 3 होगा, यह तो ओर बन गया, ठेके, 9 का पावर 2, 81, 5 का पावर 2, 25, 5 का पावर 3, 125, 3 का पावर 3, 27, 27 से 3 वार में, 25 से भी 3 वार में, तो एकसर हो गया, 9, तो इसका एकसर आपको सुलज में आया, आब देखिए इसको, यहाँ पे है, जैसा जा आपको बताया थे क कि पावर, पावर मैंटिप्लाइट करेगा, यह प्रेक्नेट होगा, तो, 2 तो जा माइनस पर हो गया, यह प्लस कब बने का पावर, जब नीच्छे उपर हो जाएगा, तो, 3 का पावर 4, याने, 81, माइनस 2 का पावर 4, 16, माइनस का पावर जब भी इवेन हो, तो माइनस, ख इस कोश्चन में क्या है यहां power negative यहां power negative सब जगा power negative तो पहले positive कर लोजे 3 का power 3 2 का power 3 4 का power 3 ठीक है सब क्या बन गया positive power positive का बनता है जब ऊपर नीचे होता है यसे 1 नीचे हो यदर नीचे हो कि क्या करेगा कुछ नहीं कर पाएगा 3 कप पाव 3 27 2 कप पाव 3 8 4 कप पाव 3 64 clear 27 8 जाए तो 99 और divided by divided by multiply करें तो 1 by 64 ultimate answer आगे 19 by 64 okay students डेखे इसे और समझे तो यह आगे next question 9 number find the value of x for which यह equation है बीच में multiply एटेके हमें x का value find करना है यह दोना 5 by 3 अब उपर टी 5 by 3 है तो 5 by 3 बेस्ट होने का बेस्ट पावर को जोग लिए तो माइनस 4 माइनस 5 माइनस 9 ना और 5 by 3 का पावर है 3x ठीक है तो यहां पर स्क्रेट से question तो बहुत बड़ा दिखरा आता लेकिन है नहीं बेस्ट is equal to base है तो पावर equal to क्या होना चाहिए पावर होना चाहिए पावर अचाहिए by comparing बोथ साइट तो यहाँ पर 3x किसके बढ़ावर हो जाएगा माइनस 9 के बढ़ावर बेस इस इकोल टो बेस तो पावर एकोल टो पावर माइनस 9 बावर 3 x का वहलू क्या हो गया माइनस 3 simple तो यह कोशन बड़ा ही असान था इसको बार बार बनाएगे समझ यह कैसे बोने का आखरी है तो next topic जो है वो standard form है किसी भी नंबर को कैसे standard form में लेखे देखे यह 6.872 standard form कहले का बताब scientific form scientist लोग कैसे लिखते है तो scientist लोग ऐसे लिखते है एक digit बाद पॉइंट डाल देगे 6.872 और 10 का पावर कुछ देदेंगे बच्चो आपको वता दे बड़ा simple चीज़े यह जब expression का value घटेगा जो आपको दिकरा रहा है figure उसका मान घटेगा तो पावर बढ़ेगा पावर प्लस में तो एक, दो, तीर थ्री डिजिल के पाद पॉइंट आया ना तो पावर क्या देदेंगे? प्लस एक एक एक्जामपल देखे आपको समझाते हैं तो इसका पावर प्लस और इसका पावर माइनस बोलिये क्यों? क्योंकि यह जो था पहले से कम था और अब ज्यादा है तो यह ज्यादा हो गया तो पावर कम देंगे किसी तरह बढ़ावर करेंगे जब value ज्यादा है और value कम कर दिए तो पावर बढ़ा है और यहां पहले से कम था 0.006872 बहुत कम है और यह बहुत जादा है 6.872 अब तेन का पावर क्या होना चाहिए तो सबसे पहले तो यह निगेटिव होगा क्या होगा निगेटिव क्लियर आके दिक पॉइंट गया तहां इसको इसको जंपने किया इसको मिझे निखे निभ अमेर करेंगा एंद्नों क्यां इसको पावर करा हों गया माइनस्पर और यहां पर देखे जांए मैं प्रिक्न हम इस1.5 थी इस1.5 थे 6 तो इसको जम्प किया एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आट, नो, दस दस डिजित को जम्प किया जो तेन का पावर टेन पॉस्टिव में क्यों? क्योंकि बहरू पहले बहुत बड़ा था और यह छोटा है 1.536 बहुत ही छोटा है यही कोशन ऐसे होता, 0.00001536 चेक है? तो इसका अंसर अभी भी होई होगा 1.536, क्लियर? लेकिन टेन के पावर में डिफरेन्स आजाएगा क्यों आएगा? क्योंकि बहुत ही छोटा है और लिखा भी बड़ता, तो जब बहुत बढ़ेगा तो पावर घटेगा यहां पर 1 के पावर बढ़ेगा, तो यहां पर 1 के बाद पॉइंट आया न 1 के बाद पॉइंट, कहां से कहां गया? यहां से यहां गया कितने डिजिट को जब किया है? वो देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आठ डिजिट को जब किया, इसलिए हम पॉइंट पावर माइनस 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आठ डिजिट को जब किया है, क्लियर? तो स्ट्वेंट्स, आपको समझ में आ रहा होगा कि यह स्टेंटर फॉर्म है का? तो यह हमबर्ग में रहेगा, आप इससे हमबर्ग में बनाएं, मैं पेडियर भेज़ दूगा, बस धन्या बाद, आज बस इतना है